नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel first investment. So दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लेट हो गई क्योंकि मेरा जो रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर है उस पर थोड़ी दिक्कत आ रही थी अब रिकॉर्ड करने में और वो बार बार रिकॉर्ड नहीं हो रहा था। मैं तीन चार वीडियो रिकॉर्ड कर चुका था, तो अब देखते हैं अगर ये रिकॉर्ड हो रही है तो मैं अपलोड ये वाली वीडियो कर दूंगा। सो गाइस अब हम बात करते हैं कि कल कौन से STOCKS में हमें ट्रेड करना चाहिए, कल कौन से STOCKS ऊपर जाएंगे या नीचे जाएंगे, किस पे मैं ट्रेड करने वाला हूँ, बाय या सेल पे, NIFTY BANK NIFTY में किस तरीके से वर्क करना है, क्या टारगेट क्या स्टॉप लॉसेस है, सारा कुछ आपको इस वीडियो के थ्रू बताया जाएगा। सो गाइज यहाँ पर इस वीडियो में आप लोगों को बताया जाएगा पांच शेयर जिस पे आप बाय या सेल करके कल पैसा कमा सकते हैं और मैं कौन से शेयर्स पे ट्रेड करने वाला हूँ। अगर हम आज की बात करें तो आज मैंने आप लोगों को पीवीआर दिया था, बहुत बढ़िया काउंटर था, अच्छा करा था। टाटा कंज्यूमर सीधा टारगेट पे खुला था, उसके बाद नीचे गया। टेक महिंद्रा ने अच्छा रिटर्न दिया, टाटा कंज्यूमर ने मेरा stop loss हिट करवाया, टेक महिंद्रा ने मुझे प्रॉफिट दिया है। एचयूएल मैंने स्विंग trading के लिए होल्ड करवा रखा है और ओबरॉय तो हमारे प्राइस पे आया ही नहीं, तो हम लोग ट्रेड नहीं कर पाए। सो, कल कौन से STOCKS पे बाय या सेल करके रखना है, कल मैं कौन से STOCKS ट्रेड कर रहा हूँ, तो गाइस वो सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में बताई जाएंगी। तो सबसे पहले हम स्टॉक की बात करते हैं, वो स्टॉक है BEML। तो गाइस BEML की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये वाला जो बॉक्स एरिया बना रखा है, इस बॉक्स एरिया को कहते हैं हम लोग गाइस सप्लाई जोन। ये एक जोन है जहां पर सप्लाई देखने को मिलती है। इस लेवल से हमने एक शार्प फॉल देखी, इस लेवल से हमने गिरावट देखी, इस लेवल पे टेस्ट करा फिर एक फॉल, इस लेवल के अंदर दोबारा आया फिर एक गिरावट, उसके बाद दोबारा आया फिर एक गिरावट, एंड दोबारा यहाँ पर आया एक ये वाली ग्रीन कलर की कैंडल देख रहे हैं, एक रिजेक्शन दिया। रिजेक्शन देने के बाद क्या करा इसने, यहाँ पर एक छोटी सी हॉल्ट कैंडल बनाई और आज एक स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल बनाई। तो कल अगर इस लेवल के नीचे जो कि 650 है इसके नीचे कल चले जाता है तो कल एक सेलिंग आ सकती है जो कि इस पर्टिकुलर को लेकर जा सकती है 640 से लेके 635 तक, जो कि लेवल निकल के आ रहा है ये वाला लेवल देख पा रहे हैं, ये लेवल निकल के आ रहा है। और इस पॉइंट से आपको पता चल गया होगा कि ये ट्रिपल टॉप टाइप सिनेरियो है, ट्रिपल टॉप बना है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला है, तो यहाँ से एक सेलिंग आ सकती है। सो गाइज अगर आपको टारगेट और स्टॉप लॉसेस जानने हैं तो प्लीज हमारे Telegram Channel को आप फॉलो कर सकते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। हमारे Telegram Channel का जो नाम है गाइज वो है फर्स्ट इन्वेस्टमेंट। ठीक है गाइज, हमारे चैनल का नाम है फर्स्ट इन्वेस्टमेंट, आपको दिख जाएगा। अराउंड 5.5 के मेंबर्स हैं, 5.5 थाउजेंड मेंबर्स ज्वाइन है ऑलरेडी, तो आपको देखने में आसानी होगी, आप ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर सुबह आपको 8 बजे सारे टारगेट्स और स्टॉप लॉसेस प्रोवाइड हो जाएंगे।
नेक्स्ट स्टॉक की अगर मैं बात करता हूँ तो वो है HDFC AMC, मतलब HDFC asset management company. यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर भी मैंने एक ये चैनल बना रखा है छोटा सा। अब इस जो नीचे चैनल बना हुआ है इसे हम कहते हैं डिमांड जोन। जो ऊपर बना था हमने उसे क्या कहा था, सप्लाई जोन। अब नीचे आप देख सकते हैं यहाँ से इस लेवल से ब्रेकआउट दिया, ऊपर आया, फर्स्ट टाइम होल्ड करा, सेकंड टाइम करा, थर्ड टाइम करा, फोर्थ टाइम करा, फिफ्थ टाइम करा एंड सिक्स्थ टाइम आ चुका है। ठीक है, एक कंसेप्ट मैं आप लोगों को समझाना चाहूँगा जो कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ईजी है, समझिएगा, वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बट ये कंसेप्ट समझ जाएंगे तो आप intraday में तो शायद पैसा कमा सकते हैं। ये रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, ठीक है। शेयर इस तरीके से काम करता है, ऊपर जाता है सपोर्ट से तो रेजिस्टेंस को छूता है क्योंकि वहां रेजिस्टेंस है, फिर रेजिस्टेंस को टेस्ट करके हम देखते हैं दोबारा सपोर्ट पे आ जाता है, फिर रेजिस्टेंस पे चले जाता है, फिर सपोर्ट पे आ जाता है। इसके बाद अगर कुछ ऐसा होता है तो कैसे ट्रेड करा जाए, मतलब इतना पोर्शन तो हम लोगों को ट्रेड करना आता है, इतना पोर्शन कि सपोर्ट पे खरीदा, रेजिस्टेंस पे बेचा, रेजिस्टेंस पे बेचा, यहाँ पर खरीदा, बट इतने पोर्शन पे हम कैसे ट्रेड करेंगे? ये पोर्शन बता क्या रहा है, सिग्निफाई क्या कर रहा है, ये इंपॉर्टेंट है सबसे पहले समझने का। ये बता रहा है कि यहाँ से इसकी तरह जब बाइंग आई तो ये यहाँ तक गया, जब यहाँ पर दोबारा बाइंग आई और ऊपर जाने की कोशिश करी तो यहाँ पर सेलर्स बैठने की जगह, जो यहाँ पर सेलर्स बैठे होते हैं सेल करने के लिए, उसके बदले यहाँ पर सेलर्स बैठे हुए थे। हेवी सेलर्स यहाँ पर थे, स्ट्रॉन्ग सेलर्स थे, तो वो दोबारा शेयर को नीचे लेकर आ गए। बट यहाँ पर बायर ने दोबारा कंट्रोल लिया, फिर ऊपर गए, पर पहले सेलर यहाँ थे जो यहाँ पर आ गए थे, अब यहाँ वाले सेलर आ गए इधर, मतलब सेलर पुश करे जा रहे हैं बहुत तेजी से और शेयर को नीचे की तरफ। तो हमने देखा दोबारा वो यहाँ पर आ गया, बट बायर ने दोबारा कंट्रोल लिया, वो ऊपर गया, दोबारा वो नहीं जा पाया ऊपर और दोबारा नीचे आ गया। एट द एंड क्या होगा, सेलर्स इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। उसके बाद होगा क्या कि इवेंचुअली क्या होगा कि इस लेवल से ये ब्रेक कर जाएगा और नीचे चले जाएगा, ठीक है। और क्यों, अगर एक लाइन को शेयर कोई बार बार मल्टीपल बार टेस्ट करता है ना, तो ये लाइन इंपॉर्टेंट के साथ साथ वीक भी हो जाती है। इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रेयर वो लाइन बन जाती है। अगर ये टूटती है तो एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग आ सकती है, और वीक क्यों हो जाती है? क्योंकि अगर मल्टीपल बार यहाँ पर शेयर टेस्ट कर रहा है तो मतलब ऊपर जाने में से दिक्कत हो रही है, ऊपर जाने में दिक्कत हो रही है तो इवेंचुअली ये नीचे ब्रेक कर सकता है। अब सेम तरीके का सिनेरियो हमने देखा यहाँ पर भी बना हुआ है, ये ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया अपने रेजिस्टेंस वाली लाइन पे, ये रेजिस्टेंस था, ये सपोर्ट था, फिर ऊपर जाने की कोशिश करा, ऊपर नहीं जा पाया रेजिस्टेंस पे, यहाँ पर ही सेलिंग आ गई और दोबारा नीचे आ गया, फिर ऊपर गया अपने इस वाले, जब यहाँ पर ज्यादा सेलर्स आ गए दोबारा नीचे आ गया। इवेंचुअली अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो यहाँ से एक हैवी सेलिंग आ सकती है, एक पैनिक सेलिंग आ सकती है HDFC AMC के अंदर। तो इसको भी हम वेट एंड वॉच करके बहुत अच्छे तरीके से ट्रेड लेकर चल सकते हैं। अब इसका आपको मैं एक एग्जाम्पल और दे देता हूँ, वो एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा RELAXO के अंदर, जो हमारा कल का भी ट्रेड है, इस पर भी आपको वो एनालिसिस समझ में आ जाएगी जो मैं बताना चाहता हूँ। यहाँ पर देखिएगा, ये देखिए शेयर ऊपर गया, नीचे आया, तो इसको प्रोबेबली यहाँ तक आना था, यहाँ तक नहीं आया, यहाँ पर बाइंग दिखी, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर बाइंग दिखी, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर बाइंग दिखी और इवेंचुअली क्या करा, ब्रेक कर गया। ठीक है, सेम नीचे आया, यहाँ से बाइंग दिखनी थी, ऊपर जाना था, ऊपर नहीं जा पाया, यहाँ सेलिंग दिखी, इधर सेलिंग दिखी, इधर सेलिंग दिखी। तो अगर मैं ये एक रेंज बना दूं तो ये देख रहे हैं एक रेंज के अंदर आ गया। उस रेंज को जब इसने यहाँ पर तोड़ा इस लेवल पे, तो ये दोबारा एक छोटी सी रेंज के अंदर चला गया जो नीचे ब्रेकडाउन था, और आज एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल के साथ नीचे इसने तोड़ दिया। तो प्रोबेबली ये इस लेवल तक आ सकता है जो कि 590 का लेवल है। प्रोबेबली कल तक नहीं आता तो परसों तक आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर ये अब एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रहा है। ठीक है, इजी एनालिसिस है, सिंपल एनालिसिस है, सारी चीज़ों को समझेंगे तो आप खुद भी intraday में ट्रेड लेने में कैपेबल होंगे और मैं चाहता हूं कि आप लोग होए। ठीक है, नेक्स्ट स्टॉक आता है गाइस, वो है SUN TV. SUN TV पे देखिएगा, यहाँ पर मैंने बाय की सलाह क्यों दी है, उसके पीछे का रीजन क्या है वो ध्यान से समझेगा। सबसे पहले देखिए सिंपल एनालिसिस क्या बनती है। मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, सारे बॉटम्स को टेस्ट करते हुए एक दो तीन and fourth trend line draw करी, यहाँ पर पोजीशन होल्ड करी। ये देख रहे हैं ग्रीन कलर की कैंडल ने फ्राइडे को होल्ड करी थी, आज मंडे के दिन हमने एक ऊपर की तरफ मोमेंटम देखी। मार्केट अच्छी खासी नीचे थी पर मेरे को हमने देखा SUN TV ने एक अच्छी खासी मोमेंटम दिखाई है। दूसरी बात, अगर मैं हाइस को टेस्ट करता हूँ तो हाइस को टेस्ट करने के बाद पता चलता है कि इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दे चुकी है। तो यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था 378 पे, बट एक कंफर्मेशन के लिए जो बाय बनता है वो 381 के ऊपर बनता है, जो हम लोग कल बना सकते हैं अगर लेवल आता है। एक इंपॉर्टेंट बात और ये देख रहे हैं, ये एक बॉटम था जहाँ से एक फॉल आया था, उसके बाद दोबारा एक नया हाई बनाया, नया हाई बनाने के बाद दोबारा नीचे आया और प्रीवियस बॉटम पे ही सपोर्ट ले रहा है। और ये लाइन क्या कहलाती है, लाइन कहलाती है डिमांड जोन। ठीक है, तो मतलब डबल बॉटम टाइप सिनेरियो, यहाँ से अगर ऊपर जाता है तो डेफिनेटली अच्छा फायदा देकर जा सकता है। तो कल हम इसमें वॉच करेंगे और देखेंगे कि कल ये किस तरीके से मोमेंटम दिखाता है। नेक्स्ट स्टॉक आता है गाइस HINDUSTAN ZINC. HINDUSTAN ZINC अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैं आप लोगों को आपको दिखा देता हूँ, ये देखिएगा HINDUSTAN ZINC पे आप देखिएगा कि यहाँ पर जो एनालिसिस है इस लेवल पे एक सेलिंग आई, रीटेस्ट करा और एक शार्प फॉल आई। उसके बाद दोबारा यहाँ पर रीटेस्ट करने आया, एक शार्प फॉल आई, दोबारा यहाँ पर रीटेस्ट करने आया, एक शार्प फॉल आई, बट इवेंचुअली यहाँ पर ब्रेक कर गया। इस लेवल पे आप देख रहे हैं ब्रेक कर गया, ब्रेक करने के बाद एक पॉज लिया नीचे की तरफ और आज दोबारा एक मोमेंटम दिखा दी। अब कल अगर ये 207 से 208 के ऊपर निकलता है तो कल एक अच्छी खासी बाइंग आ सकती है for a target of 212 to 216 के। जो भी perfect stop losses and targets हैं आप लोगों को Telegram Channel पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा, डिस्क्रिप्शन पे नीचे लिंक है, आप जाके ज्वाइन हो सकते हैं। प्लस आप लोग गाइज मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं गाइज, वहाँ पर इंस्टाग्राम का भी जो फॉलो हैंडल है, लिंक है, वो भी बिल्कुल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर मैं डेली क्विज डालता हूँ वहाँ पर technical analysis के अराउंड साढ़े दस बजे से ग्यारह बजे के बीच के अंदर, तो वहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, क्विज को देख सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं और आप लोगों की वहाँ पर जो technical analysis की अंडरस्टैंडिंग है वो अच्छे से इंक्रीज होगी। ठीक है गाइस, तो हम लोग अगर bank nifty पे देखते हैं तो bank nifty क्या दिखा रहा है, bank nifty की अगर हम बात करें तो bank nifty बता रहा है कि यहाँ से एक दोबारा सेलिंग आ सकती है। सेलिंग, मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि bank nifty और निफ्टी वीक हो गए हैं, मैं कह रहा हूँ एक थोड़ा सा मोमेंटम पॉज ले सकती है। वो क्या है, वो यहाँ देखिएगा, ये देखिएगा एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है और चैनल है अपर राइजिंग चैनल, ये है एक राइजिंग चैनल, ठीक है, ये एक राइजिंग चैनल है और आप देख रहे हैं जो इसके लोज हैं वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और हाइज भी ऊपर की तरफ है। अब यहाँ पर आप देखिएगा कि ये वाला जो लेवल है, ये वाला लेवल, ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है, जो लेवल निकल के आ रहा है मैं आपको बता देता हूँ 21,500 से लेके 21,650 का। और यहाँ पर अगर मैं ट्रेंड लाइन बॉटम्स को टेस्ट करते हुए जोड़ता हूँ तो मुझे पता चलता है कि यहाँ पर एक सपोर्ट भी है। तो कल अगर bank nifty gap down open होता है, इस लेवल पे छूता है और अगर हम एक रिवर्सल देखते हैं पाँच मिनट के चार्ट के अंदर, तो यहाँ पर हम लोग एक बाय बना सकते हैं और बाय बनाने के बाद हमें लगता है कि ये ऊपर ही जाएगा। बट अगर ये इसी प्राइस पे खुलता है, इसी प्राइस पे या फिर तीस चालीस रुपए ऊपर नीचे खुलता है, तो भी हम लोग एक सेल की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं for a target of this level, जो कि ये रेंज है, ठीक है। कल अगर इसी लेवल पे खुलता है आसपास तो सेल बनाएंगे, अगर नीचे खुलता है तो बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। बट अगर कल गैप अप ओपन होता है अच्छा खासा, तो हम लोग कोई भी ट्रेड नहीं लेंगे, नो ट्रेड, क्योंकि हम लोगों को ट्रेड नहीं लेना, क्योंकि गैप अप के बारे में अभी हमें ज़्यादा नॉलेज नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को इसी में दिखा देता हूँ आर्ली चार्ट के अंदर, वो क्या है, वो ये है कि ये जो गैप देख रहे हैं, ये वाले जो गैप फिल नहीं हुए थे, ये गैप फिल कर चुका है अभी तक bank nifty, और उसके बाद इसी लेवल पे एक सपोर्ट है, इस लेवल पे bank nifty सपोर्ट ले सकता है। तो कल intraday में हम अर्ली चार्ट पे वॉच करेंगे, अगर यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाना शुरू करता है तो हम लोग एक बाय बना लेंगे। बट अगर गैप अप ओपन होता है तो हम लोग कोई ट्रेड नहीं लेंगे, ठीक है। अगर सेम निफ्टी की बात करते हैं गाइस, तो निफ्टी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। अगर वीडियो पसंद आ रही है, कंसेप्ट समझ में आ रहा है गाइस, तो लाइक बटन को जरूर दबाइएगा। और गाइस अगर इस वीडियो में 500 लाइक हो जाते हैं तो मैं अगले वीडियो से आप लोगों के लिए ऑप्शन के स्ट्रैटेजीज भी लेकर आऊंगा और वहां पर आप लोगों को डेफिनेटली कुछ ना कुछ फायदा तो जरूर मिलेगा, ठीक है गाइस। अब इस चीज को वॉच करेगा, ये हमें क्या बता रही है, ये हमें बता रही है कि एक स्ट्रॉन्ग अपमूव आई, अपमूव आने के बाद ये देख पा रहे हैं एक रेंज के अंदर ट्रेड करा है। हायर साइड है 10,230 और लोअर साइड जो है वो है एक ग्यारह हजार, सॉरी ग्यारह हजार दो सौ तीस से लेके ग्यारह हजार एक सौ तीस। इसी रेंज के अंदर हम देख रहे हैं एक दो तीन चार पांच दिन क्लोजिंग करी है। हम देखते हैं नीचे जाता है 11,130 के नीचे जाता है, चार दिन से नीचे जा रहा है, बट क्लोजिंग 11,130 के ऊपर ही दे रहा है। देख पा रहे हैं आप लोग, एक दिन रेड कैंडल, एक दिन ग्रीन कैंडल, एक दिन रेड कैंडल, एक दिन ग्रीन कैंडल। अगर इस लेवल के नीचे एक रेड कैंडल बना के क्लोज कर जाता है तो प्रोबेबली ये वाले गैप को फिल करने के लिए जरूर आएगा, ठीक है गाइस। तो एक बार निफ्टी को वॉच कर सकते हैं, अगर कल intraday में ये नीचे जाने की कोशिश करता है 11,130 या ग्यारह हज़ार 100 के नीचे तो हम लोग एक शॉर्ट बना सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ 11,040 से लेके 11,000 के अंदर अंदर का। ठीक है गाइस, तो ध्यान से देखिएगा तभी ट्रेड करिएगा। और आपको लेवल जो भी है टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएंगे। और इस वीडियो पे अगर आपको कुछ भी कंसेप्ट समझ में आया, जो भी इजी एनालिसिस से मैंने आप लोगों को समझाया, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आप लोगों को समझ में आया। और आप लोग इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा गाइस, और लाइक करना मत भूलिएगा। अगर 500 लाइक हो जाते हैं तो मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि अगले वीडियो से मैं आप लोगों के लिए स्विंग ट्रेड के साथ साथ ऑप्शन एक्सपायरी भी के भी ट्रेड्स लेकर आऊँगा, जिससे आप लोगों को डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। सो अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्टेड है तो देखते हैं कि 500 लाइक्स तो आराम से आने चाहिए। और गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मैं shivansh bhasin मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो पे। Signing off.